लास्ट एपिसोड के दी ओरिजिनल्स में हमने देखा किस तरह Finn अपने सारे भाइयों को एक माया जाल में फंसाने की कोशिश करता है, बट हम देखते हैं सारे लोग वहां से बाहर निकल जाते हैं और वहीं Finn का अगला टारगेट होता है सारे वैम्पायर्स जिन्हें वो किडनैप कर लेता है। वहीं पर हम देखते हैं क्लाउस उनको बचाने की कोशिश करता है और बाद में फिर Haley के पीछे जाता है क्योंकि Haley सारे सीक्रेट Jackson को ना बता दे। और यहीं पर यह एपिसोड शुरू होता है। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रहस्य के पार और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे दी ओरिजिनल्स का सीजन 2 का एपिसोड नंबर 12 राइट now. Start करने से पहले वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आपके लिए अमेजिंग कंटेंट लाता रहूं। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Now let's start the video. पहले सीन में हम क्लाउस को देखते हैं जो ढूंढने लग रहा था Haley को और वहां पर अलग अलग पैक से जाके पूछ रहा था और बहुत ही ज्यादा गुस्से में दिखाई दे रहा था क्योंकि उसे Haley अब तक नहीं मिली थी। वहीं पर हम Haley को देखते हैं जिसके बाद Jackson आता है और बोलता है तुम्हें कोई सीक्रेट छुपाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम शादी करने वाले हैं और उसके बाद हमारे वेयरवुल्फ पैक को एक पावर मिलेगी जिससे कि उन्हें टर्न ना करना पड़े और ये हमारे पैक के लिए कर रहे हैं, अपनी कम्युनिटी के लिए कर रहे हैं। और रही बात सीक्रेट्स की, तो मैं भी अपना डार्केस्ट सीक्रेट तुमसे शेयर करने के लिए तैयार हूं और ये सीक्रेट तुम्हारे माँ बाप कैसे मरे उससे बिलोंग करता है। और ये सुनने के बाद Haley बहुत ज्यादा टेंस हो जाती है और Jackson उसे अपने साथ लेके जाता है वो सीक्रेट बताने के लिए। अब फिर वही हम अगले सीन में क्लाउस को देखते हैं जो मैरी, जो Jackson की ग्रैंडमा थी, उसके पास पहुंच जाता है और बोलता है कि तुम मुझे घर के अंदर इनवाइट नहीं करोगी, बट वो साफ मना कर देती है और बोलती है वैम्पायर्स यहाँ पर अलाउड नहीं है। बट तभी क्लाउस उन्हें समझाता है कि वो वैम्पायर नहीं एक हाइब्रिड है और ऊपर से वो Haley को ढूंढने आया है। वहीं पर मैरी साफ मना करती है क्योंकि वो अब Jackson के साथ रहने वाली है और तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। बट उसी मोमेंट पे हम देखते हैं क्लाउस बोलता है Haley को तो मुझे मिलना ही पड़ेगा क्योंकि हमको कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है। और रही बात मेरी, तो मैं एक डिस्टेंट रिलेटिव हो सकता हूं तुम्हारा क्योंकि मैं भी आधा वुल्फ हूं। और ये कहने के बाद बोलता है मैं उन्हें अपने आप ढूंढ लूंगा और कुछ हुआ तो वो सब भी मैं खुद ही संभाल लूंगा। और ये कहने के बाद वहां से निकल जाता है। तभी हम देखते हैं Haley को जो अभी Jackson के साथ थी और Jackson उसे ग्रेवयार्ड में लेके आ चुका था और बताता है कि यहाँ पर उन लोगों को गाड़ा जाता है जो ट्रेटर होते हैं, मर्डरर्स होते हैं, उन सबको यहाँ पर गाड़ते हैं और यहाँ पर मेरे दादा की कब्र है और जिनने तुम्हारे पेरेंट्स को मारा था क्योंकि वो Marcel के साथ सुलह करने वाले थे और पीस मेंटेन करने वाले थे, बट वो भी एक अल्फा थे और उन्हें मंजूर नहीं था। और तभी हम देखते हैं Haley को गुस्सा आता है और बोलते हैं तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। और तभी बताता है कि मुझे भी पहले नहीं पता था, मेरी ग्रैंडमा मैरी ने मुझे बताया था और तुम्हें बताने के लिए कहा था और इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी। वहीं हम देखते हैं Haley बोलते हैं हाँ इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और ऊपर से मुझे भी सीक्रेट्स खास पसंद नहीं है। उसी वक्त पे हम देखते हैं Jackson उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो अपने सीक्रेट चाहे तो शेयर कर सकती है और ना करना चाहे तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। तभी हम देखते हैं इस मोमेंट पे वहां पर आ जाता है क्लाउस उन्हें ढूंढते हुए और बोलता है कि मुझे Haley से दो वर्ड अकेले में बात करनी थी। और तभी हम देखते हैं Jackson को कहती है Haley वहां से जाने के लिए और वो दोनों बात करने लगते हैं।
क्लाउस अपनी बात सीधा रख देता है उसके सामने Haley के और कहता है कि हमारे सीक्रेट शेयर नहीं होंगे, स्पेशली Jackson के साथ। वहीं पर Haley अपना पॉइंट रखती है कि वेयरवुल्फ उनके साइड हो जाएंगे, उसके पास बहुत बड़ी कम्युनिटी होगी जो उनके बच्चे की प्रोटेक्शन करेगी। बट हम देखते हैं क्लाउस उसके लिए बिल्कुल भी एग्री नहीं करता और बोलता है मैं बच्चे की प्रोटेक्शन किसी भी हाल में वेयरवुल्फ के हाथों में नहीं सौंपने वाला हूं। बट तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे Haley साफ समझाती है कि वो उसकी बात नहीं मानने वाली है और Finn बहुत पावरफुल होता जा रहा है और वेयरवुल्फ के ऊपर उसका कंट्रोल ज्यादा बढ़ चुका है और शायद कल को हमको ही हार्म हो सकता है और उससे पहले Finn कुछ करे, उससे पहले हमें कुछ करना होगा। पर तभी हम देखते हैं क्लाउस किसी पे भी यकीन करने के लिए तैयार ही नहीं था। फिर भी हम देखते हैं क्लाउस उसकी बात बिल्कुल भी नहीं मान रहा है, उनके बीच में बहस छिड़ रखी है और तभी Haley बोलती है तुम्हारी बात नहीं सुनने वाली है और ऊपर से वो अपने बच्चे को अपने पास चाहती है और कब तक छुप कर रहना पड़ेगा Finn से, उससे मुकाबला तो करना ही पड़ेगा। और तभी हम देखते हैं क्लाउस बोलता है कि मैंने अपने फादर को भी मार दिया और मुझे किसी पे भी यकीन नहीं है। और तभी हम देखते हैं Haley बोलते हैं तुम पैरानॉइड हो, तुमको प्रॉब्लम है कि तुम बिलीव नहीं कर सकते हो किसी पे भी, बट एक टाइम करके तो देखो। और रही बात तुम्हारे फादर को मारने की, तुम किसी को अपने पास आने ही नहीं देना चाहते हो, इसलिए तुमने उनको मारा है ना कि अपने बच्चे के लिए। इस बात को एक्सेप्ट कर लो। और तभी हम देखते हैं इस मोमेंट पे Haley पे यकीन करते हुए बोलता है कि मैं तुम पे पूरा बिलीव करता हूं, बट थिंग is मैं Jackson पे नहीं करता, और उसकी गर्दन तोड़ देता है। और हम देखते हैं क्लाउस ये बात शेयर नहीं होने देगा Jackson तक। अब फिर हम देखते हैं Jackson को जो घर पे आ चुका था और वहीं पर उसकी ग्रैंडमा मैरी बहुत ज्यादा टेंस्ड हो रही थी। वहीं पर हम देखते हैं क्लाउस वहां पर आ जाता है और क्लाउस को देख के Jackson बोलता है Haley कहाँ है। तभी पता चलता है वो Haley को पीछे छोड़ा है और बोलता है कि वो रेस्ट कर रही है, शायद बाद में आएगी, वेडिंग प्रिपरेशन जो चल रही है उसकी। और तभी हम देखते हैं वो बाहर बुलाता है Jackson को और हम देखते हैं जैसे ही Jackson बाहर आता है वो उसको ले जाता है और दूर पटक के मारता है। हम देखते हैं Jackson लड़ने के लिए तैयार था, पर तभी क्लाउस बोलता है मैं लड़ने नहीं आया हूं, मैं तुम्हें मारने आया हूं और तुम किस टाइप से मरना पसंद करोगे। और तभी हम देखते हैं Jackson से बहुत ज्यादा गुस्सा दिखाई देता है क्लाउस। फिर हम देखते हैं क्लाउस लड़ने लग जाता है और लड़ते लड़ते उसको ब्लेम करता है कि वो एक तरह से यूज कर रहा है Haley को और पावर और टेरिटरी के लिए वो सब करने लग रहा है, ना कि Haley के लिए। बट तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे बिल्कुल भी खुश नहीं होता Jackson और उसे ब्लेम करता है कि वो तो एक वुल्फ भी नहीं है, वो क्या जाने वुल्फ के बारे में। और ये सुनने के बाद क्लाउस को रियली बुरा लगता है और बोलता है हाँ एंसल के साथ तो तू रहा था ना एक महीने तक, तूने मेरे फादर के साथ रह के टाइम बिताया, मैंने नहीं, और कैसा लगा एक फादर के साथ रहना। और हम देखते क्लाउस को बहुत बुरा फील हो रहा था। फिर हम देखते हैं लड़ाई और बढ़ चुकी थी और इस बार Jackson ने उसे एक स्टेक मार दिया था और हम देखते हैं क्लाउस वही स्टेक उसे उल्टा मारता है और बोलता है आज मैं तुझे खत्म कर दूंगा और वेडिंग जैसी कोई चीज होने ही नहीं वाली तेरे साथ Haley की। और तभी हम देखते हैं वो बोलता है अच्छा मुझे मारना है तो मार दो, बट एक टाइम तुमने खुद कहा था कि तुम भी एक वुल्फ के पार्ट हो, अगर तुम मुझे आज मार देते हो तो प्लीज ये याद रखना कि मैं Haley से सच्चा प्यार करता था और ऊपर से तुम हमारे लोगों को फ्री करा के रहोगे और उन्हें प्रोटेक्ट भी करोगे। तभी हम देखते हैं क्लाउस एकदम शांत होने लगता है और वहीं पर Haley आती है और क्लाउस को मारने लग जाती है। वही हम देखते हैं क्लाउस Haley को दूर फेंकता है और तभी Haley बोलती है कि मैं Jackson पे बहुत ज्यादा ट्रस्ट करती हूँ और वो ट्रस्टवर्दी है। तभी फिर क्लाउस बोलते हैं तो तुम रिस्क लो और उस पर ट्रस्ट करो, बट थिंग इज अगर ये तुम्हारा ट्रस्ट तोड़ेगा तो मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है और Haley Jackson को संभालती है और उसको वापस मैरी जो उसकी ग्रैंड माँ है उसके घर पे लेकर आ जाती है। और फिर वो Jackson को सारा सच बताती है और बताती है कि उनकी जो बच्ची है वो अभी भी जिंदा है। अब फिर हम अगले सीन में कोल को देखते हैं जो Davina के साथ था और हम देखते हैं Davina प्लान कर रही थी कोल के साथ क्लाउस पे टेक डाउन करने के लिए, बट तभी उसके फोन पे मैसेज आता है एडन का कि Josh और Marcel अब तक मिसिंग है और तुम्हारी हेल्प चाहिए। और तभी हम देखते हैं बहुत ज्यादा टेंस हो जाती है Davina, बट कोल को कोई फर्क नहीं पड़ता है। तभी फिर हम अगले सीन में देखते हैं Finn को, जिसने सारे वैम्पायर्स को एक मैजिक से लेटा रखा है और बोलते हैं तुम वैम्पायर्स कितने ज्यादा वीक हो मेरे एक स्पेल के आगे और तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो और तुम्हारे अंदर इतना ज्यादा हंगर होगा कि तुम सांस लेने पे भी ब्लड की क्रेविंग करोगे और मैं इस हालत में तुम्हें पहुंचाऊंगा। और तुम Marcel, मुझे तुमसे बहुत कुछ जानना है क्योंकि तुम एक अकेले थे जो मेरी फैमिली के इतने ज्यादा क्लोज थे और तुमसे बहुत सारे सीक्रेट्स निकलवाने हैं। और हम देखते हैं बहुत बड़ा प्लान बनाने लग रहा था Finn उस टाइम पर। अब फिर वहीं Davina Aiden को अपने पास बुलाती है लोकेटर स्पेल करने के लिए और Josh की चीजें मांगती है जिससे वो लोकेटर स्पेल करते हैं और पता लगाते हैं कि वो कहां पर है। और तभी वहां से एडन जाने लगता है, बट तभी Davina बोलती है ऐसा कुछ नहीं है, वो भी साथ जाएगी क्योंकि Josh उसका भी दोस्त है और ये एक सुसाइड मिशन है। वही हम देखते हैं कोल किसी की चिंता नहीं करता है, बट Davina के जाने पे उसे भी लगता है शायद उसे जाना चाहिए। तभी फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि अब Marcel को होश में ला चुका था और अब फिर उससे क्वेश्चन आंसर पूछने लगता है कि मुझे पता करना है तुमसे क्योंकि कैमी ने तो मुझे कुछ नहीं बताया है और तुम उसके बहुत पास थे और मुझे पता करना है कि वो कौन सा सीक्रेट छुपा रहा है। जब मैं मेरे भाई से मिला मुझे पता था वो कुछ छुपा तो रहा है बट वो क्या है। बट तभी Marcel बोलते हैं वो अपने सीक्रेट मुझे क्यों बताने लगा जो मैं उसी के खिलाफ यूज कर सकूं, और वो किसी को कुछ नहीं बताता है। तभी हम देखते हैं उस पर डाउट करता है, उसे टॉर्चर करता है जानने के लिए, बट हम देखते हैं कुछ पता ही नहीं चलता Marcel से। अब फिर वही हम देखते हैं कि वहां पर थोड़ी देर बाद कोल आ जाता है और कोल को देख के Finn हैरान था कि यहाँ पर क्या कर रहा है। तभी हम देखते हैं बोलता है कि मैं तेरा साथ देने के लिए आया हूँ, ऊपर से Marcel से मुझे बदला लेना है, उसके हाथ पे चाकू मारता है एज अ टॉर्चर। और तभी हम देखते हैं Marcel बोलता है इन दोनों को मार दूंगा मैं, ये मेरी गारंटी है। और तभी Finn उसकी गर्दन तोड़ता है और अपने भाई कोल से बोलता है तू यहाँ पर कर क्या रहा है। और तभी कोल बोलता है कि मैं उसकी तरफदारी कर रहा हूं जो जीतने वाला है, मुझे पता चला है तूने फादर को as a power bank use कर रहा है तो उससे बेटर कुछ नहीं हो सकता और मैं तेरा साथ देने के लिए आया हूं। बट तभी हम देखते हैं Finn को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती और बोलते हैं तू दोनों की तरफ नहीं हो सकता है और जो तू कर रहा है गलत है। और तभी हम देखते हैं उसे टॉर्चर करने लगता है।
क्योंकि वो अपने भाई से बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटेड था। तभी फिन बोलता है, कोल तू जब तक ढूंढा नहीं उन दोनों भाइयों ने, क्योंकि Rebekah का पता सिर्फ तुझे है, बट वो अभी भी तेरे पीछे नहीं पड़े, मतलब वो कुछ छुपा रहे हैं जो मुझे पता करना पड़ेगा। और रही बात तेरी कोल, तू यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ आया, मुझे पता है। और तभी हम देखते हैं पीछे Davina चुपचाप उन वैम्पायर्स में से Josh को बचाने आ चुकी थी, बट तभी हम देखते हैं फिर सारे वैम्पायर्स को वापस खड़ा कर देता है और सारे वैम्पायर ब्लड लस्ट से भरे हुए थे और कंट्रोल नहीं कर पाते। और हम देखते हैं वहां से Davina भागने लगती है इनके साथ, उनका रास्ता Josh ही रोकता है, Josh की गर्दन तोड़ते हैं, उसको वहां से उठाते हैं और लेके भाग जाते हैं। और ये सब देख के हम देखते हैं Finn को अच्छा नहीं लगता और बोलता है कोल से, तेरी गर्लफ्रेंड कुछ ज्यादा ही स्मार्ट निकली, उसको लेके भाग गई है मेरे एक प्रिजनर को, कोई तो गड़बड़ चल रही है। अब फिर कोल समझाने की कोशिश करता है कि वो सिर्फ डिस्ट्रैक्ट करने के लिए आए थे और वो उसको हार्म नहीं करना चाहते हैं। बट हम देखते हैं Finn बोलता है, हमने तुम्हें वैम्पिरिज्म से आजाद करा के एक ह्यूमन लाइफ दी, एक विच बनाया, और फिर भी तुम अपनी फैमिली के साथ ये करोगे, और चलो तुम्हें एक लास्ट गिफ्ट देता हूं। और हम देखते हैं वो कोल पे मैजिक करता है और उसको बॉडी स्विच करने वाली पावर छीन लेता है और बोलता है ये तुम्हारी आखिरी ह्यूमन लाइफ है इस बॉडी के अंदर, लास्ट टाइम किसी से गुड बाय कहना चाहते हो तो कह दो, क्योंकि अब तुम्हारा एंड पास में है। और तभी हम देखते हैं इस हाल में छोड़ के चला जाता है कोल को, और ये देख के कोल बहुत ही ज्यादा डर जाता है। अब फिर हम अगला सीन देखते हैं जहां पर Rebekah बंद थी उस घर के अंदर और सोते हुए उसे नाइटमेयर्स आने लग रहे हैं Freya के, जहां पर एस्टर से उसको दूर ले जाया जा रहा है। और वहीं पर हम देखते हैं एक औरत उसे दूर खड़ी देखने लग रही है और शायद वही से सारे हॉरर नाइटमेयर्स दिखा रही थी। अब फिर हम देखते हैं सुबह होने के बाद वो मिलती है अपनी दोस्त कैसी से जो हार्वेस्ट विच थी और उसको एक एप्पल देती है और बोलती है मैं सही से सो भी नहीं पाई हूँ। बट तभी कैसी बोलती है तुम कैसे लेके आ सकती हो एप्पल, और किंडर्स तो अलाउ भी नहीं करते एक्स्ट्रा खाने के लिए, और बोलती है मैं चुरा कर लाई हूँ। तभी कैसी उसको साफ मना करती है ये सब करने के लिए, बट Rebekah बोलती है मैं मेरी मर्जी का करने वाली हूँ, ऊपर से मेरे पास एक प्लान है यहाँ से निकलने का, मैंने एक चीज देख ली है जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, ऊपर वाले कमरे में एक बॉडी जिसको मैं चैनल कर सकती हूँ क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल लग रही है मुझे। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कैसी उसके प्लान के लिए एग्री करती है, चली जाती है। और हम देखते हैं Rebekah मिलती है एक लड़की से जो इस घर में अभी नई आई थी, और हम देखते हैं वो कार्टून्स को देख के बहुत ज्यादा हैरान है, जैसे कि बहुत पुराने टाइम से बिलोंग करती है। और तभी Rebekah को लगता है शायद वो उसे जानती है, बट फिर सोचती है शायद नहीं जानती है, एप्पल देती है उसे एक एक्स्ट्रा और वहां से चली जाती है। हम देखते हैं पहले तो बच्चों जैसा बिहेव कर रही थी वो लड़की, बट एप्पल लेने के टाइम हम देखते हैं कि वो बहुत ही ज्यादा शातिर है। तभी फिर वो वापस कैसी के पास जाती है और Rebekah उससे बात करने लगती है, और वहीं हम देखते हैं जो नई लड़की थी उसको पकड़ लिया था उस एप्पल के साथ और उनको लगा था उसने चोरी किया, उसे पनिश करने वाले थे। बट हम देखते हैं Rebekah को कैसी मना करती है, बट Rebekah जानबूझ के जाती है और उनको मारना शुरू कर देती है। बट हम देखते हैं Rebekah से ज्यादा थे और पावरफुल भी, और Rebekah के हाथ पे तीन चार बार रोड मार के उसको तोड़ देते हैं। और तभी हम देखते हैं Rebekah को बहुत पेन हो रहा था। उस मोमेंट पे हम देखते हैं जो किंडर्स थे वो बोलते हैं जो तुम हमसे लोगे उसका दुगना हम तुमसे लेंगे, और तभी उस लड़की का नेकलेस तोड़ती है और वहां से चली जाती है। और हम देखते हैं फिर वो लड़की पूछती है Rebekah से तूने हेल्प क्यों की, और ये कहने के बाद बोलती है कि।
मैं चाहती थी कि हम लड़कियां एक साथ मिलकर रहें और एक दूसरे की हेल्प करें, और शायद मैं बेवकूफ थी जो मैंने तुम्हें हेल्प की। और तभी हम देखते हैं लड़की ये बात समझती है कि Rebekah उसकी हेल्प ही करना चाहती है। अब फिर हम उसी किंडा को देखते हैं जो नेकलेस लेके ऊपर जाने लगती है और वो बंद दरवाजा अपने आप खुलने लगता है और ये देख के उसको हैरानी होती है और जैसे वो अंदर जाती है हम देखते हैं कोई चीज उसे अंदर खींचती है और मार डालती है। अब फिर रात हो चुकी थी और Rebekah सो चुकी थी और Rebekah के रूम में वो लड़की आती है और बोलती है कि तुम मुझे बता सकती हो new orleans पहले जैसा ही ब्यूटीफुल है क्या? वो पहले तो Rebekah डर जाती है रात को उसके रूम में कौन आ गया, बट बताती हाँ हमारे जाने के बाद भी वो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल रहने वाला है। तभी फिर वो पूछती है कि तुम यहाँ पर कर क्या रही हो वैसे, और तभी Rebekah बता देती है कि उसके भाई ने जानबूझ के उसको यहाँ पर फंसा दिया है और कोई रिवेंज ले रहा है वो। और तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पर वो लड़की बोलती है तुम फैमिली एक दूसरे से लड़ते क्यों हो और फैमिली थोड़ी ना लड़ती है। और तभी Rebekah बताती है हजार साल पुरानी फैमिली है, थोड़ी बहुत उनके बीच में लड़ाइयां हैं। और रही बात लड़ाई की, इन सब चीजों को छोड़ो, तुम अपने रूम में जाओ, अगर तुम इस घर से बाहर निकलना है तो बीस मिनट पे मेन गेट पे मिलना और मैं यहाँ से जाने वाली हूँ और विश मी लक। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है और हम देखते हैं लड़की बहुत खुश थी ये सुनकर। अब फिर Rebekah चुपचाप उस कमरे में जाने लगती है और जाकर देखती है वहां पर उस किंडर की लाश पड़ी हुई थी और ये देख के डर लगती है और पीछे देखती है कैसी आई थी उन लोगों के साथ और वो किंडर्स में ज्वाइन हो चुकी थी और बोलती है कि तुमने हमारे से एक बंदे को मार दिया और शायद इसके लिए तुम्हें कोई माफ ना कर पाए और मुझे पता था किन लोगों के पास जाना चाहिए जब तुम जैसी से पाला पड़ा हो तो। और तभी हम देखते हैं उसकी दोस्त ने उसे बिट्रे कर दिया था। और फिर हम देखते हैं ये सुनने के बाद पहले तो Rebekah बोलती है उसने कुछ नहीं किया है, बट उस पर अटैक होने के टाइम पे बोलती है मुझे कोई फर्क भी नहीं पड़ता कोई मरे या जिए, और तभी उनसे लड़ाई करना शुरू कर देती है, बट Rebekah पे भारी पड़ने लगते हैं। और तभी हम देखते हैं लड़की बाहर आती है और सब पे अटैक करती है और सबको गिरा देती है, बट बोलती है कैसी से तू तो यहाँ पे स्मार्ट थी, बाकी सब तो भूली है, बट तुम स्मार्ट लड़की थी, तू इसकी दोस्त भी थी, फिर भी तूने इसे बिट्रे किया और शायद तुझे पनिश करना चाहिए। और हम देखते हैं उसके सर को पकड़ के मैजिक करके उसे मार देती है, जहां पर उसके आंखों और नाकों से खून निकल रहा था। और उसके मौत के बाद उसके हाथ से वो नेकलेस ले लेती है जो उससे बिलोंग करता था। फिर Rebekah को उठाती है, उसके हाथ टच करते हम देखते हैं Rebekah का हाथ सही हो जाता है जो तोड़ा हुआ था, और स्माइल करते वहां से जाने लगती है और Rebekah उसका पीछा करती है। अब फिर Rebekah उसे पूछने लगती है तुम उस कॉफिन वाली लड़की हो ना, तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया और पहले क्यों नहीं हेल्प की? और तभी बताती है मैं तुम्हें ऑब्जर्व कर रही थी और सौ साल में पहली बार जगी थी और जानना चाहती थी तुम्हें, और वैसे भी हम पहले मिल चुके हैं और Rebekah तुम्हारे अंदर एक स्पार्क है जो तुम दूसरों के लिए काइंडनेस दिखाती हो और तुम अच्छी भी हो। और रही बात हमारे मिलने की, तो हम पहले मिल चुके हैं नाइनटीन फोर्टीन में जब मैं मेरी पूरी फैमिली को देखने आई थी और हमारे भाइयों को भी। और ये सुनने के बाद Rebekah समझ आती है कि उनकी बहन Freya है और बोलती है तुम तो मैं नाइटमेयर्स में आती थी ना, और बोलती है अगली बार मैं जब आऊंगी तो सारे भाइयों को बताना कि ढंग से बिहेव करें। और ये कहने के बाद वहां से गेट तोड़ती है, मैजिक को हटाती है और वहां से चली जाती है। और ये सब देख के Rebekah खुश भी थी और हैरान भी, उसकी लॉस्ट सिस्टर उसके साथ आ चुकी थी वापस।
अब फिर हम अगले सीन में क्लाउस को देखते हैं जो अपने भाई से बात कर रहा है एलाइजा से और बोलता है कि मुझे Jackson को भी सच बताना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं रहा है। ऊपर से वुल्फ हमारे एलाई रहेंगे जब तक Haley है और हमको बताना पड़ेगा। और एलाइजा बोलता है हमारे पास कोई ऑप्शन भी नहीं है और ऊपर से Haley हमारे खिलाफ हो जाएगी। और बोलता है हाँ इसलिए मैंने उसको मारा नहीं है और ऑप्शन दे दिया है उसे, बट द थिंग इज तुमने देखना चाहिए था वो किस तरह से Jackson को बचा रही थी और उसको डिफेंड कर रही थी। और ये सुनने के बाद एक तरह से अपने भाई को जला रहा था और बोलता है कुछ ही दिनों में वेडिंग है और शायद सारे वेयरवुल्फ आजाद हो जाएंगे उस कर्ज से। और तभी फोन काटता है। और फिर वही हम देखते हैं वहां पर उससे मिलने Rebekah जाती है और Rebekah को देख के वो हैरान था और बहुत ज्यादा खुश भी। और तभी वो बताती है Rebekah कि मेरा बहुत ही अजीब हफ्ता था वहां पर और मैं तुम्हें सब कुछ बताना चाहती हूँ। और ये सुनने के बाद क्लाउस बहुत ही ज्यादा खुश था क्योंकि उसे बहन उसकी मिल चुकी थी। अब फिर हम लास्ट सीन में Finn को देखते हैं जो अभी भी Marcel के साथ था और Marcel बोलता है जो पता करना है कर ले, मेरे और मेरे ग्रुप को छोड़ दे। और तभी हम देखते हैं बोलते हैं हाँ छोड़ दूंगा, बस एक लास्ट चीज पूछना चाहता हूं और उसके बाद तुम आजाद हो कि जब क्लाउस की बेटी मरी थी तो लास्ट बंदा तू था जिसने देखा था उसे, तो उसने कैसे दफनाया था उसे तुम्हें पता है? और तभी हम देखते हैं Marcel को कुछ याद ही नहीं था। और ये सुनने के बाद Finn बोलता है मैं समझ गया हूं, तुम्हें कुछ याद इसलिए नहीं है, तुम्हें कंपेल करके भुलवा दिया गया है क्योंकि उसकी बेटी जिंदा है, वो तुमसे छुपाना चाहता है, तुम तो उसका अडॉप्टेड बेटे जैसे ही हो और तुमसे भी छुपाना चाहता है एक सीक्रेट, तो मतलब उसकी बेटी जिंदा है और तुम्हें अब मेरी हेल्प करनी पड़ेगी, तुम्हें और तुम्हारे वैम्पायर्स को उसे ढूंढने के लिए। और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। तो गाइस सबसे बड़ा सीक्रेट रिवील हो चुका है कि Hope माइकलसन जिंदा है और Finn को इस बात का पता चल चुका है। अब वो आगे क्या करेगा देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। गाइस वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करना, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। मिलते हैं अगले एपिसोड में। Take care, bye bye, sayonara and tata.